दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लड़कियां शादी के बाद पीछे से मोटी क्यों हो जाती है। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, जानकारी के लिए बता दें, एक सर्वे में इसका खुलासा हुआ और इस सर्वे के लिए महिलाओं का पीछे का सबसे बड़ा भाग और कमर के सबसे पतले हिस्से को मापा गया। यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स के शोधकर्ताओं ने इस सर्वे में पाया कि जिन महिलाओं ने कई बार वन नाइट स्टैंड किए हैं, उनका पीछे का हिस्सा आम महिलाओं की तुलना में काफ़ी बड़ा था। एक सर्वे के बाद ये भी पाया गया कि जिन महिलाओं के पार्टनर के अलावा उनके और भी कई संबंध थे, तो उनका भी पीछे का भाग कई सेंटीमीटर बड़ा पाया गया। और वही शादी के बाद महिलाओं में कई हार्मोन्स सक्रिय हो जाते हैं, जिसके कारण वो ज़्यादा खाने लग जाती है और उनका पीछे का भाग बड़ा हो जाता है। दोस्तों, ज़्यादा सोने से भी महिलाओं का पीछे का हिस्सा ज़्यादा बड़ा होने लगता है। वही 18 से 26 साल की 148 महिलाओं को लेकर किए गए इस रिसर्च के मुख्य शोधकर्ता प्रोफेसर कॉलिंग के मुताबिक, जिन महिलाओं के बाकी महिलाओं की तुलना में पीछे का भाग अगर बड़ा होता है तो उन्हें कई फायदे होते हैं, जैसे पुरुषों की उनकी ओर ज़बरदस्त आकर्षित होना और वही उन्हें बच्चा पैदा करने में काफ़ी आसानी होती है। प्रोफेसर की माने तो पीछे के बड़े हिस्से वाली महिलाएं बिना किसी खास परेशानी के शिशु को जन्म दे सकती है, जबकि उनकी तुलना में पतले हिस्से वाली महिलाओं को बच्चे पैदा करने में बहुत ही दर्द का सामना पड़ता है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी।